कमलिका दासगुपता समलैंगिक है हाल ही में वो भारतिय समुदाय के एक धार्मिक समारों में गई पासी कुछ लोग बातचीत कर रहे थे वो कह रहे थे कि बच्चों पर इस कानून का क्या आसर पड़ेगा बलातकार और बच्चों के यौन शोशन की घटनाय बढ़ जाएंगी ये दिल दुफा देने वाला था मैंने खुद से कहा आपको पता नहीं आप लोग क्या बात कर रहे हैं चार साल पहले आसरेलिया में कमलिका की मुलाकात उनकी पार्टनर से हुई लेकिन सिड्नी के भारतियों में समलैंगिकों के प्रती सोच को जानकर वो डिप्रेशन में चली गए जब ये कानूं पास हुआ ये हमारे लिए बड़ी चीज थी मैं रो रही थी हम अपने मूल भूत मानवधिकारों के लिए संखर्ष कर रहे हैं समलैंगिकों के लिए परिवार का साथ बेहद महतुपूर होता है गीती दत को तीन साल पहले पता चला कि उनका भाई सिधार्थ समलैंगिक है उसे लगता था कि अगर उसने लोगों को अपनी सेक्शुलिटी के बारे में बताया तो लोगों के साथ उसके संबंद पहले की तरह नहीं रहेंगे ऐसा होना नहीं चाहिए लेकिन ऐसा होता है वो इसलिए क्योंकि हम लेजबियन, गे, बाइसेक्शुल, ट्रांसजेंडर सभी को अलग-अलग करके देखते हैं अलग-अलग मतों के बावजूद, दक्षण एशियाई समलैंकिकों ने चुप-चाप, शादियां करनी या तो शुरू कर दी हैं या फिर उसकी तयारी चल रही है आस्ट्रेलिया में दक्षण एशियाई समलैंकिकों की संख्या हजारों में बताई जाती है अस्ट्रेलिया का भारतिय समाज इस मुद्दे पर बटा हुआ है हमने हाँ पर कई स्थानिय लोगों से बात की कुछ ने कहा कि वो समलैंकिकों की शादी का समर्थन करते हैं कुछ ने कहा कि वो विरोध करते हैं क्योंकि ये उनके धर्म उनकी संस्क्रिती के खिलाफ है जबकि कुछ लोगों का कहना था कि वक्त बदल रहा है और उन्हें भी वक्त के साथ बदलना होगा रियल्टी यह है भाई कि अब समय के साथ में कुछ तो एड़जस्ट करना पड़ेगा दारा के साथ में बहना पड़ेगा लेकिन जहां तक मैरिज का सवाल है मैरिज तो भाया मेल और फिमेल में ही होती है कमलिका और उनकी पार्टनर शादी को लेकर बेहद उतसाहित हैं बस कोशिश है सिड्नी जैसे महंगे शहर में शादी से पहले कुछ और पैसे जोड़ लिया जाएं झाल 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 झाल